नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. BrijBhushan Sharan Singh को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने मीटिंग की महिला पहलवान खिलाड़ियों के साथ और मीटिंग में महिला पहलवान खिलाड़ियों की शर्तों को मानते हुए ये कहा गया कि आप आंदोलन खत्म कर दीजिए, शांति बनाए रखिए, हम आपकी बातों को मानने के लिए तैयार हैं। यहाँ सिर्फ अमित शाह के साथ मुलाकात नहीं होती है, यहाँ पर खेल मंत्री अनुराग ठाकुर के साथ भी मुलाकात होती है। छह घंटे की बैठक होती है और इस बैठक में कई शर्तों को मान लिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर पंद्रह जून तक का समय दिया जाता है कि यहाँ पर बृजभूषण को लेकर जो भी जांच चल रही है उसके सारे सबूत यहाँ पर पेश किए जाएंगे, एक रिपोर्ट कोर्ट में सबमिट की जाएगी। ये सारी बातें यहाँ पर देखी गई। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि तीस जून की बात की गई है कि यहाँ पर फिर से अध्यक्ष पद को लेकर चुनाव होगा। ये बातें मानते हुए महिला पहलवान खिलाड़ियों ने आंदोलन को तो शांत कर दिया है, यानी कि पूरा माहौल अभी शांत है। ना ही महिला पहलवान खिलाड़ियों की तरफ से कुछ किया जा रहा है, ना ही यहाँ पर सरकार अब इस पूरे मुद्दे पर कुछ करती हुई नजर आ रही है। सिर्फ और सिर्फ सबको इंतजार है कि पंद्रह जून को क्या होगा, क्या वाकई यहाँ पर पंद्रह जून का जो आश्वासन यहाँ पर अमित शाह ने दिया है वो पूरा करते हुए नजर आएंगे। अगर यहाँ पर पंद्रह जून तक भी कोई फैसला नहीं सुनाया जाता, बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर राकेश टिकैत के नेतृत्व में महिला पहलवान खिलाड़ियों ने साफ तौर पर कहा था कि हमें गिरफ्तारी के अलावा कुछ नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि बृजभूषण शरण सिंह जिस पर यौन शोषण के आरोप लगे हैं वो सलाखों के पीछे पहुंच जाए। तो ऐसे में अमित शाह ने तो ये दावा किया कि यहाँ पर अगर सबूत मिलते हैं तो वाकई यहाँ पर गिरफ्तारी होगी, यहाँ पर याचिका दाखिल की जाती है। अब इस पूरे मामले पर दिल्ली पुलिस जांच तो कर रही है, लेकिन सबूतों की बात की जाए तो वो कहीं ना कहीं ये देखे जा रहे हैं कि दिल्ली पुलिस यहाँ पर सबूतों को मिटाती हुई या बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कोई कदम उठाती हुई नजर नहीं आ रही है। अब ऐसे में क्या अमित शाह ने जो दावा किया है, अगर वो दावा पूरा नहीं होता है, पंद्रह जून तक कोई फैसला नहीं सुनाया जाता है, तो क्या अमित शाह अपने पद से इस्तीफा देते हुए नजर आएंगे? क्योंकि सिर्फ यही मामला नहीं है, मणिपुर हिंसा का मामला लगा लीजिए, कर्नाटक में बयानों को लेकर सारे मामलों के तहत यहाँ पर अब अमित शाह बुरी तरह से घिर चुके हैं। अगर, अगर अमित शाह अपनी बात पर कायम नहीं रहते हैं तो क्या यहाँ पर उनका इस्तीफा तय माना जाए? और जिस तरीके से पूरा षड्यंत्र रचा गया है, तो ऐसे में क्या बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी हो पाएगी? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।